नमस्कार, मेरा नाम है Aayush Sharma, मेरे साथ देख रहे हैं swaraj media network और इस वक्त हम मौजूद हैं राजधानी दिल्ली के pandawla kalan गांव में, जहां पर एक ऐसी वारदात सामने आ रही है जिसको सुनकर कई बड़े सवाल हमारे समाज के ऊपर खड़े होते हैं कि आखिर हमारा समाज किस दिशा की ओर आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि ये घटना दो दिन पहले की है, जब यहाँ नाले पर स्थित वो नाला जो कि jaffarpur kalan थाना क्षेत्र के अंतर्गत आता है, वहाँ पर एक व्यक्ति की लाश मिलती है जो कि बोरे के अंदर बंधी हुई थी और जब वहाँ से निकल रहे राहगीर इसके बारे में पुलिस को सूचना देते हैं तो पुलिस मामले का संज्ञान लेते हुए तुरंत हरकत में आती है और वहां से लाश को नाले से निकालती है। बोरा जब खोला जाता है तो पता चलता है कि अंदर एक 26 से 30 वर्षीय एक व्यक्ति की लाश है और जिसके माथे पर गोली लगी हुई थी, गोली लगने का निशान था। उसके बाद तुरंत बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है और उसके बाद बॉडी की शिनाख्त की जाती है तो पता चलता है वो pandawla kalan गाँव के निवासी सोनू है, जिसकी उम्र 26 साल बताई जा रही है। वो यही रहा करता था। इस वक्त हम उसी के निवास स्थान पर मौजूद है। आपको बता दें कि गुड्डो नाम की एक महिला के साथ सोनू के प्रेम संबंध थे, जिसके बाद जो गुड्डो का पति है दौलत, उसने एक ब-, इस चीज़ का बदला लेने के लिए या यूं कह लो कि आपसी विवाद हुआ था इनके बीच में। जब बताया ये जा रहा है कि सोनू गुड्डो के घर गया था, जब वो रात को अपने पति अपने बच्चे के साथ अपने घर पे आराम कर रही थी, सो रही थी, उसके बाद वो एक बंदूक लेकर गुड्डो के घर पर जाता है, जहाँ पर वो उसको अपने साथ जाने के लिए, अपने साथ लेकर जाने के लिए जिद करने लगता है, जिसका गुड्डो विरोध करती है, वो उसके साथ नहीं जाना चाहती। इसके बाद गुड्डो का पति, जिसका नाम दौलत राम बताया जा रहा है, वो जाग जाता है। इन दोनों के बीच में झड़प होती है, इनके आपसी लड़ाई होती है, जिसके बाद सोनू बंदूक निकाल लेता है और इनके बीच जब झड़प ज़्यादा बढ़ जाती है तो दौलत राम उससे बंदूक छीनने की कोशिश करता है और उसी बीच फा-, फायर हो जाता है और सोनू के माथे पर गोली लग जाती है। सोनू की मौके पर ही मृत्यु हो जाती है, जिसके बाद गुड्डो और उसका पति दौलत राम लाश को ठिकाने लगाने की सोचते हैं। वो नाले के पास लाश को लेकर जाते हैं, एक बोरे में उसे बंद करते हैं और नाले में फेंक देते हैं। हालांकि परिवार का कुछ और आरोप भी यहाँ पर गुड्डो के ऊपर लगाया जा रहा है। तो चलिए आपको परिवार के एक सदस्य से बात कराते हैं। बता दें कि इस वक्त परिवार घर पर नहीं है, वो पार्थिव शरीर को लेकर गाँव जा चुका है, परंतु सोनू की भाभी इस वक्त यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है। हम उनकी भाभी से बात करेंगे और बताएंगे कि पूरा वाक्य क्या हुआ था। इस वक्त हमारे साथ सोनू की भाभी मौजूद है, उनसे बात करते हैं और जानते हैं क्या कुछ वाक्य था और क्या कहना है। मैडम, आरोप लगाया जा रहा है गुड्डू द्वारा कि सोनू का उनके साथ चक्कर चल रहा था।
हाँ सर, सोनू का चक्कर चल रहा था उसके साथ, पर पाँच छः साल हो गई तब इन्होंने कुछ नहीं किया। और कई दफ़े सोनू और सोनू और बुद्धो दोनों जने मारे भी हैं उस, उसके घर वाले ने, और मेरे भाई इन, इन उसके भाई ने भी उस, उसको मारा कि क्यों नहीं मानता इसके, इसके घर वाले इसको पीछे क्यों पड़ा हुआ है। और उसके जेठ को, सास को, सबको पता है, इसके आदमी को भी पता है कि हाँ ये रखाता है, पर ये आदमी कुछ नहीं कहता। एक के साथ नहीं, यानी कितने के साथ रहती है ये, कहाँ है। इसने दस दस बीस तो करके ऐसे ही छोड़ दिए है कहाँ। हाँ और है कहाँ उसके बालकों बालकों को भी है कहाँ लाता था और साइकिल पे ले खवाता भी था, पिलाता भी और ट्यूशन पढ़ाता था, उसके पैसे भी देता था, किताब कॉपी भी देता था लाके। हाँ और जी बात
उसके बाद बताया जा रहा है कि सोनू ने ज़बरदस्ती करी थी गुड्डू के साथ कि उसके साथ चले, जब मना किया इनके उसके पति के बीच, गुड्डू के पति के बीच और सोनू के बीच हाथापाई हुई, जिसके बाद उसे गोली मार दी गई, ऐसा आरोप लग रहा है।
नहीं नहीं, ये उसकी राजी थी, वो सब हमारी सास भी देने के लिए गवाहियाँ पर वो भी जा रखी हैं गांव में मट्टी लेके, वो खुद खुद कह देंगे कि कितने पीछे पड़ती थी। और मैंने मना भी करी थी पर ये नहीं मानती थी। मैंने गाली भी गलौज भी दी कि क्यों इसके पीछे पड़ी है तू, बुआ लगती है, फुफिया सास लगती है हमारी, फूफा लगते हैं वो, सास लगती है, उनको भी मना किया था मैंने कि तुम देखो तुम सास लगती हो, एक तो मुकेश कहती हो, एक से एक के साथ रह रही हो, एक भतीजे लगते हैं तुम्हारे, ऐसा तो करो मत। नहीं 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 मानती थी।
तो आपने देखा किस प्रकार से गंभीर आरोप यहाँ पर लगाए जा रहे हैं सोनू की भाभी द्वारा, जो गुड्डो के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही है कि गुड्डो भी चाहती थी सोनू के साथ रहना, परंतु इस रंजिश के बाद जब सोनू की मृत्यु हो गई, उसको गोली लग गई, तो गुड्डो ने अपना पक्ष बदल लिया। वो ये कहने लग गई कि सोनू उसे परेशान करता था, जबकि ऐसा नहीं था। ये जो कहानी थी, ये जो प्रेम संबंध था, ये दो तरफा था, ये गुड्डो की तरफ से भी था और सोनू की तरफ से भी था। हालांकि गलती यहाँ पर सोनू की भी है, जैसा कि उसकी भाभी ने बात कही भी कि उसके घर पर जाना अनुचित था रात के वक्त, परंतु गुड्डो के भी यहाँ पर गलती सामने आती है क्योंकि विवाहित थी और विवाहित होने के बाद भी वो किसी और आदमी के साथ प्रेम संबंध उसका चल रहा था। ये बात की उसके पति को जब भनक लगी रात को, तो इन दोनों के बीच में जाहिर सी बात है सोनू के बीच में और उसके पति दौलत राम के बीच में हाथापाई हुई, लड़ाई झगड़ा हुआ, जिसके बाद सोनू को गोली लग गई और सोनू की मृत्यु हो गई। इस पूरे घटनाक्रम के बारे में आपका क्या कहना है, ये आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताएं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Camera Person खुशी के साथ मैं Aayush Sharma और आप देख रहे थे swaraj media network.